मूलजोर एक छोटे से गाँव का वर्णन करता है, जहाँ बड़े पेड़ पौधों और एक नदी के साथ एक अद्भुत प्राकृतिक वातावरण है। गाँव में विभिन्न प्रकार के विशाल पेड़ पौधे एक मूल्यवान वातावरण बनाते हैं, जो एक प्राकृतिक आवास प्रदान करने में मदद करते हैं। गाँव के पास एक शांत नदी है, जो गाँव वालों को सौंदर्यपूर्ण एक मध्य रात्रि देती है। इस गाँव का एक छोटा बच्चा है, जिसका नाम अर्णव है। अर्णव मालती और प्रमोद का एक छोटा बच्चा है। बहुत कठिनाइयों का सामना करते हुए अर्णव ने बड़ा हो जाना। अर्णव के पिताजी प्रमथ लोगों की जमीन पर काम करते थे और उसकी माँ एक गृहिणी थी। अर्णव का बचपन में पढ़ाई में बहुत रुचि थी। वह गाँव के प्राथमिक विद्यालय में पढ़ाई करता था। लगभग हमेशा वह कक्षा में पहला था। इसी तरह उसने प्राथमिक विद्यालय की पढ़ाई को पार करके उच्च विद्यालय में प्रवेश प्राप्त करने के लिए प्रतिबद्ध कर दिया। गाँव में उच्च विद्यालय नहीं है तो अब क्या करें?
अर्णव के दिल में यह चाहिए था, मैं भविष्य में भारतीय सेना में रहना चाहता हूँ। वह अपने दिल की बातें अपनी माँ को सुनाता है। उसकी माँ उससे कहती है,
जो पापा ने उच्च विद्यालय में प्रवेश किया है, उसका जितना खर्च होता है, मैं और तेरे पापा मिलकर सहायता करूँगा।
घर जाते हैं और अपने जमा किए हुए कुछ पैसे लेकर अर्णव के हाथ में देती हैं। उस पैसे के साथ अर्णव और उसके पिताजी प्रमोद शहर जाकर एक अच्छे स्कूल में एडमिशन लेते हैं। उनके घर और स्कूल का दूरी बहुत ज्यादा होने के कारण अर्णव बोर्डिंग स्कूल में रहना शुरू करता है। इस तरीके से वह माध्यमिक और उच्च माध्यमिक में बड़ी सफलता प्राप्त करता है। हम जानते हैं कि अर्णव की बड़ी इच्छा सेना में शामिल होने की है, इसलिए वह रात दिन सेना की परीक्षा की तैयारी करता है। उस परीक्षा में सफलता प्राप्त होने के बाद वह एक सेना अधिकारी के रूप में तेजी से नियुक्त होता है। उसके पढ़ाई की क्षमता के समर्थन में अर्णव सेना कैडेट के रूप में भरोसा जीतता है। उसके बाद विपक्ष देश के खिलाफ जंग में भारत को विजयी बनाता है। उस युद्ध में अर्णव घायल होता है और कुछ दिनों के लिए उसे अस्पताल में भर्ती करना पड़ता है। उसके बाद वह कुछ दिनों बाद स्वस्थ हो जाता है और गाँव लौटता है। लौटने के बाद सभी अर्णव को देखकर बहुत खुशी हो जाती है। मलती और उसके पिताजी प्रमथ बहुत खुश हो जाते हैं। अर्णव भविष्य में अपने देश के सेवा, सहानुभूति और मानव विकास की दिशा में आगे बढ़ने का लक्ष्य रखता है। यह एक अद्वितीय कहानी है जहाँ उसके साधकपूर्ण जीवन मूल्य और शक्तिशाली इच्छा शक्ति के माध्यम से वह सेना में एक अमूल्य योगदान दे सकता है। उसकी वीरता और प्रेरणा के माध्यम से वह अपने गाँव और देश के लोगों के बीच चर्चा कर सकता है।